नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube चैनल में। और चलिए आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आरबीआई ने जो निर्देश दिया सभी बैंकों को उसके बारे में। ये आप सभी के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि हर कोई बैंक से जुड़ा होता है और सभी कस्टमर पर इसका इफेक्ट पड़ने वाला है। क्योंकि आरबीआई ने निर्देश दिया है कि जितने भी पुराने एटीएम कार्ड हैं, debit card है, क्रेडिट कार्ड है, उसे जल्द से जल्द बंद किया जाए या फिर उसे रिप्लेस किया जाए। इसकी एक समय सीमा तय की गई है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। अगर इसे बैंक नहीं करती है तो एटीएम कार्ड, debit card और क्रेडिट कार्ड की जो भी सुविधा है वो समाप्त कर दी जाएगी। अब सवाल ये खड़ा होता है कि आखिर ऐसा बैंक ने, आरबीआई ने बैंकों को क्यों ये निर्देश दिया? इसका साफ-साफ एक ही कारण है, पुराने एटीएम में बहुत सारे ऐसी बातें थी जिसका फ़ायदा उठाकर जो एटीएम फ्रॉड करने वाले हैं वो फ़ायदा उठाते थे और लोगों को ठगी का शिकार बनाते थे। तो इस कारण से आरबीआई ने ये डिसीजन लिया है कि नए एटीएम कार्ड, debit card और क्रेडिट कार्ड को जारी किया है, जो कि सिक्योरिटी मामले से, सिक्योरिटी रीजन से बहुत ही सुरक्षित है। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताने वाला हूं कि आखिर दोनों एटीएम, पुराने एटीएम कार्ड और नए एटीएम कार्ड में क्या डिफरेंसेस है और किस तरह ऑनलाइन फ्रॉड करने वाले इसे नहीं कर पाएंगे, नहीं ठग पाएंगे आप लोगों को ये नए एटीएम debit card या क्रेडिट कार्ड से। तो मैं आपको इस एपिसोड में बताने वाला हूं और इसकी जो समय सीमा है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों, जल्दी से शुरू करते हैं इस एपिसोड को। और एपिसोड को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बगल में एक बेल बटन है, उसे हिट जरूर कीजिएगा ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आपको मिलती रहे। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करना नहीं भूलिएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। ऑनलाइन धोखाधड़ी के मामले में आरबीआई ने जो रिसर्च किया है इसमें यह पता चला है कि 90% से ज़्यादा जो भी धोखाधड़ी हुए हैं साइबर से रिलेटेड, साइबर क्राइम से रिलेटेड, ऑनलाइन फ्रॉड से रिलेटेड, वो उसका कारण एटीएम कार्ड, debit card और क्रेडिट कार्ड ही है। तो बैंक ने जल्द से जल्द ये डिसीजन लिया आरबीआई ने कि क्यों ना पुराने कार्ड में जो सिक्योरिटी के पर्पज से जो भी कमजोरियां हैं उसे दूर किया जाए और नए कार्ड को बनाया जाए। तो नए कार्ड जो हैं वो EMV chip बेस्ड आधारित है और पुराने कार्ड जो है मैग्नेटिक स्ट्रिप के तहत काम करता है। अब देखिए डिफरेंस क्या है। आप लेफ्ट साइड में देख रहे होंगे ये पुराने एटीएम कार्ड का स्वरूप है, राइट साइड में ये नए एटीएम कार्ड का स्वरूप है। तो दोनों में डिफरेंस ये है कि नए एटीएम कार्ड में जो EMV chip लगे होते हैं और पुराने एटीएम कार्ड में सिर्फ मैग्नेटिक स्ट्रिप होती है। अब जब आप इसे स्वाइप करते हैं किसी मशीन में तो वो मशीन बैंक की कंप्लीट जानकारी उस मैग्नेटिक स्ट्रिप से ले लेती है और अंत में आपसे पिन मांगा जाता है। आपको लगता है कि सबसे पहले पिन मांगा जा रहा है, लेकिन नहीं, वो पूरे, पूरे प्रोसेस को कर लेती है और तब आपसे पिन मांगा जाता है। ऐसे में जो फ्रॉड कर रहे हैं उनके लिए क्लोनिंग बहुत ही आसान हो जाती है। वो एक डिवाइस लगाते हैं, जो मैंने बताया भी था, हमारे कुछ वीडियो हैं जो मैंने ऊपर आई बटन में मैंने दे दिया, उसे आप देख लीजिएगा, उसमें मैंने बताया कि किस तरह से एटीएम फ्रॉड होते हैं। तो ये क्या करते हैं कि वहाँ पर जो क्लोनिंग डिवाइस लगाते हैं, ये मैग्नेटिक स्ट्रिप को कॉपी कर लेते हैं और क्लोन एटीएम बना लेते हैं, क्लोन कार्ड बना लेते हैं। इससे फ्रॉड हो जाता है, लोगों को समझ में नहीं आता है कि उनके debit card ATM card उनके पास रहते रहने के बावजूद भी उनसे उनके अकाउंट से पैसे चले गए। तो ये भी एक अहम कारण है। तो अब जो नए emv chip based card है, इसमें क्या होता है कि जैसे ही आप मशीन में स्वाइप करेंगे तो सबसे पहला प्रोसेस पिन का होता है। सभी को ऐसा लगता है कि नहीं आ, ये आ, पिन मांगा जा रहा है और इसके बाद हमारा ट्रांजैक्शन हो जाता है, लेकिन जो दिखता है वो होता नहीं। इसमें क्या है कि इनक्रिप्टेड फॉर्मेट में होता है आपके चिप में सारी बैंक की इंफॉर्मेशन, और जब इसे आप स्वाइप करते हैं तो आपका जो मशीन है ये सबसे पहले आपसे पासवर्ड मांगता है, इसके बाद फिर वो पासवर्ड आप ओके करते हैं, फिर सारे इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करती है वो मशीन। अब जब क्लोनिंग डिवाइस लगा हुआ है वो आपके इस तरीके से ये EMV chip based आधारित जो कार्ड होते हैं इसकी क्लोनिंग करना उनके लिए बहुत ही मुश्किल हो जाएगी। नामुमकिन तो कुछ भी नहीं है, लेकिन उनके लिए नामुमकिन सा हो जाएगा। तो इससे सबसे बड़ा फायदा ये है कि आम कस्टमर जो कि एटीएम क्लोनिंग जैसे बहुत तरह के ऐसे डिवाइसेस आ गए हैं मार्केट में जिसके कारण उनके लिए सिरदर्द बना हुआ, उनके अकाउंट से पैसे कट रहे हैं, तो ये बैंक रोक पाएगी। तो ये डिफरेंस है। आपको मैंने पिक्चर में दिखा दिया, आप देख लीजिए कि पुराने कार्ड किस तरह से हैं और नए कार्ड कैसे हैं। अगर आपको नए कार्ड आए हुए हैं बैंक से तो ठीक है, अगर नहीं है तो इसे आप जल्द से जल्द बैंक से बदलवा लें। इसके लिए क्या करना होगा ये भी मैं आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले क्या करना है कि आपको 31 दिसंबर 2018 तक एक डेडलाइन आरबीआई ने दिया है सभी को। तो आपको इससे पहले अपने बैंक में जाके जो भी बैंक के अधिकारी हैं उनसे कहकर आप एक अप्लाई फॉर्म फिर से आपको बनाना होता है atm card के लिए, और उसमें आप debit card credit card जो भी आप अप्लाई करना चाहते हैं, master card, visa card, RuPay card, वो आप उसमें भर के फिल करके आप बैंक को दे दीजिए। आपका 10 से 15 दिन के अंदर आपके घर में वो कार्ड आ जाएगा। अगर आपको समय की दिक्कत है, आपके पास समय कम है, तो आप क्या कीजिए, आप ऑनलाइन उस बैंक के वेबसाइट में जहां आपका अकाउंट है वहां पर जाकर आप अप्लाई कर दीजिए। ये दो प्रोसेस और 31 दिसंबर 2018 से पहले, नहीं तो आप के कार्ड की वैलिडिटी अगर उसके बाद की भी है तो वो बंद कर दी जाएगी। ये आरबीआई का निर्देश है और बैंक ने सभी को मैसेज देना शुरू कर दिया। अगर आपको मैसेज नहीं आया तो आप जाके एक बार बैंक से इस बारे में बात कीजिए। तो यही था हमारा एपिसोड। आशा करता हूं कि आपको कंप्लीट जानकारी मैंने दे पाया ये जो नए EMV chip based card है इसके बारे में। हमारा ये एपिसोड अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, और जाते जाते अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, बगल में एक बेल बटन है उसे हिट जरूर कर दीजिएगा। और चलिए दोस्तों, तब तक के लिए हमारे इस चैनल को देखते रहिए और मैं आपसे विदा लेता हूँ। धन्यवाद।